नमस्कार दोस्तों, मैं आज इस वीडियो में NPCIL का कुछ previous year important objective question के बारे में डिटेल में डिस्कशन करूंगा, क्योंकि NPCIL Narora जो उत्तर प्रदेश में है उसका एग्जाम आने वाला है और उस एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, what is an electric current. हम इलेक्ट्रिक करंट किसे कहते हैं? Power that move electron, power जो इलेक्ट्रॉन को मूव करता है उसको हम इलेक्ट्रिक करंट कहेंगे, या जो इलेक्ट्रॉन होता है इलेक्ट्रॉन का रैंडम मूवमेंट को हम इलेक्ट्रिक करंट कहेंगे, या दो पोल के बीच में जो प्रेशर डिफरेंस होता है उसको हम इलेक्ट्रिक करंट कहेंगे, या फ्री इलेक्ट्रॉन जो एक ही डायरेक्शन में प्रीडोमिनेटली मूवमेंट करता है उसको हम इलेक्ट्रिक करंट कहेंगे। तो इसका आंसर होगा जो इलेक्ट्रिक करंट होता है, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका करेक्ट आंसर। जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो कंडक्टर में एक ही डायरेक्शन में क्या होता है, फ्री इलेक्ट्रॉन एक ही डायरेक्शन में मूव करता है, उसको हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रिक करंट कहते हैं। तो option number D is the correct answer. ये भी देखो NPCIL stipendiary training 2016 का क्वेश्चन है। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो, in electrical energy, in electrical energy one horse power is equal to, one horse power mean one H P equal to क्या होता है, 436 वाट होता है, या 746 वाट होता है, या 647 वाट होता है, या 1000 वाट होता है। तो one H P is equal to क्या होता है, 746 वाट होता है। तो option number B is the correct answer, ये याद रखो। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है to calculate the power factor which of the following is odd one. देखो जब हम पावर फैक्टर को कैलकुलेशन करते हैं तो ये चार ऑप्शन में से कौन, कौन सा ऑड है, मीन्स ये चार में से कौन सा अलग है। देखो जब पावर फैक्टर होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, कॉस थीटा होता है। तो देखो ये true power divide by apparent power, ये तो हमारा पावर फैक्टर का फॉर्मूला है, क्योंकि ट्रू पावर क्या होता है, voltage into current into cos theta होता है। ये ट्रू पावर डिवाइड बाय क्या है, अपारेंट पावर, तो डिवाइड बाय करेंगे apparent power means voltage into current, तो V I V I cancel होगा, बाकी रहेगा कॉस थीटा। तो ये हमारा पावर फैक्टर का फॉर्मूला है। उसके बाद P divide by option number B क्या है, देखो P divide by V I, P means क्या है, पी इक्वल टू वही जो voltage into current into cos theta होता है, कॉस थीटा होता है, और नीचे वी आई है, तो इधर भी V I V I cancel होगा, कॉस थीटा रहेगा। तो ये भी हमारा पावर फैक्टर का फॉर्मूला है। और याद रखो ये जो आर बाई जेड है ये भी हमारा पावर फैक्टर का फॉर्मूला है। तो ए बी सी तीनों हमारा पावर फैक्टर का फॉर्मूला है, लेकिन जो ऑप्शन नंबर डी है वोल्टेज डिवाइड बाई करंट है, ये हमारा रेजिस्टर का फॉर्मूला, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला है। तो इसलिए कौन सा ऑड होगा, तो ऑप्शन नंबर डी, ये option number D is the correct answer.
देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is use to provide inductance in a circuit. किसी भी सर्किट में जब हमें इंडक्टेंस का जरूरत होता है तो ये चार में से हम किसको यूज कर सकते हैं इंडक्टेंस के लिए? रेजिस्टेंस को यूज कर-, करेंगे या चोक को यूज करेंगे या कैपेसिटर को यूज करेंगे या हीटर को यूज करेंगे। तो इसका आंसर होगा जब हमें किसी भी सर्किट में इंडक्टेंस का जरूरत होता है, इंडक्टेंस का, तो हम चोक का यूज करते हैं। तो option number B is the correct answer, क्योंकि चोक एक इंडक्टिव सर्किट होता है। तो option number B is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है इफ टेन रजिस्टर, कितना रजिस्टर? टेन, दस resistor of ten ohm each are connected in parallel, total resistance will be क्या होगा? देखो दस रजि-, रजिस्टर आपस में क्या, क्या करेंगे, पैरेलल में कनेक्शन होंगे। मान लो ये एक रजिस्टर है, ये और एक रजिस्टर है, ऐसे ही दस रजिस्टर आपस में पैरेलल में कनेक्शन करेंगे और सभी का रेजिस्टेंस कितना रहेगा, इस, इसका, इसका भी टेन ओम रहेगा, इसका भी टेन ओम रहेगा, जितना, जितना सारा रजिस्टर है सभी का टेन ओम रेजिस्टेंस होता है। तो इस कंडीशन में टोटल रेजिस्टेंस का वैल्यू क्या होगा? देखो जब बराबर का रजिस्टर पैरेलल में कनेक्शन होते हैं उसका फॉर्मूला, टोटल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है आर डिवाइड बाई एन होता है उसका फॉर्मूला। आर का, आर कितना है रेजिस्टेंस, देखो टेन ओम है तो नीचे ऊपर, ऊपर में होगा टेन डिवाइड बाई एन कितना है, टेन मीन्स कितना नंबर ऑफ रजिस्टर है दस, इधर भी टेन होगा, टेन बाई टेन क्या होता है वन होता है। तो इसीलिए option number C is the correct answer. इसका फॉर्मूला क्या है, आर डिवाइड बाई एन होता है इसका फॉर्मूला। आर है रेजिस्टेंस, एक रजिस्टर का रेजिस्टेंस कितना होता है और एन क्या होता है, कितना रजिस्टर कनेक्शन हुआ है पैरेलल में। तो option number C is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो if ten volt is applied across a capacitor two farad then energy stored in the capacitor क्या होगा। देखो मान लो ये हमारा कैपेसिटर है, इस कैपेसिटर में क्या होता है, इस कैपेसिटर, इसका कैपेसिटेंस कितना है टू फैराड इसका कैपेसिटेंस है, इसके through ten volt, ten volt voltage pass हो रहा है। तो इस कंडीशन में ये जो कैपेसिटर है ये कितना एनर्जी स्टोर करेगा। तो एनर्जी स्टोर का फॉर्मूला क्या होता है कैपेसिटर में, half into C V square होता है इसका फॉर्मूला। तो हाफ को हाफ रहेगा, सी मीन्स कैपेसिटेंस कितना है, कैपेसिटेंस टू है, इंटू वी स्क्वायर, वी कितना है दस, टेन इंटू टेन, टेन का स्क्वायर, तो टू टू कैंसिल होगा, हंड्रेड होगा इसका आंसर। तो option number C, option number C is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the equivalent resistance of the circuit is. देखो ये जो सर्किट है इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा। तो देखो इस सर्किट में हम कुछ इधर से हम रेजिस्टेंस का वैल्यू कलेक्शन करेंगे। तो देखो पहले हम क्या करेंगे, देखो इधर 200 है, ये 400, ये 200, ये तीनों सीरीज में है, तो हम इसको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो 200, 400, 600, 600, 200, 800, तो ये हमारा हो गया टोटल कितना हो गया, ये जो सर्किट है ये हमारा 800 हो, 800 ओम हो गया। उसके बाद देखो ये 800, ये 800, ये तो दोनों पैरेलल में है, तो 800, 800 कितना होगा, फोर, 400 होगा। तो आंसर क्या होगा, ये, ये इतना सर्किट ये हमारा टोटल कितना आ गया 400 ओम। तो देखो ये हमारा 400 ओम हो गया, ये इधर 200, इधर 200, तो 4 into two, four plus two, six two eight, तो ये भी हमारा एट, 800 ओम हो गया। इधर भी 800 है, तो इधर ये जो 800 ये और ये पैरेलल में है, तो 8 8 कितना होगा, 400 होगा। फिर भी ये 4, ये 5, ये 6, टोटल कितना होगा 600। इसका आंसर होगा option number C is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the ratio of R M S value by average value. ये किसका फॉर्मूला है, very very important question. R M S value divide by average value, इसको हम पीक वैल्यू कहेंगे या पीक फैक्टर कहेंगे या मीन वैल्यू कहेंगे या फॉर्म फैक्टर कहेंगे। तो इसका आंसर होगा जो फॉर्म फैक्टर होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, R M S value by average value, option number D is the correct answer. Then देखो next question, the reactance of one farad capacitance when connected to DC supply. देखो इधर क्या है ना, रिएक्टेंस का वैल्यू हमें चाहिए, रिएक्टेंस का एक्स का वैल्यू कितना रहेगा जब कैपेसिटिव रिएक्टेंस किसी भी कैपेसिटर का रिएक्टेंस का वैल्यू कितना रहेगा जब उस कैपेसिटर का कैपेसिटेंस कितना है, capacitance C equal to one farad है और ये डीसी के थ्रू पास हो रहा है। तो देखो एक्स सी कैपेसिटिव रिएक्टेंस का फॉर्मूला क्या होता है, X C is equal to होता है one by two pi F C, ये होता है उसका फॉर्मूला। लेकिन ये करंट हमारा डीसी हो, डीसी करंट है, डीसी करंट में फ्रीक्वेंसी का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। तो देखो ये अगर फ्रीक्वेंसी का वैल्यू जीरो होगा मीन्स वन बाई जीरो होगा, वन बाई जीरो का फॉर्मूला क्या होता है, इन्फानाइट होता है। तो इसीलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। जब हम किसी भी कंडीशन में वन फाराड कैपेसिटेंस के थ्रू डीसी करंट पास करेंगे तो अब कैपेसिटिव रिएक्टेंस का वैल्यू क्या रहेगा, इन्फानाइट रहेगा, क्योंकि डीसी में फ्रीक्वेंसी का वैल्यू जीरो होता है। तो option number A is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ओम्स लॉ इज एप्लीकेबल टू। देखो जो ओम्स लॉ होता है जिसको हम कहते हैं voltage is directly proportional to current at constant temperature. तो ये जो ओम्स लॉ होता है ये सेमीकंडक्टर में एप्लीकेबल होता है या मेटालिक कंडक्टर में एप्लीकेबल होता है या इंसुलेटर में एप्लीकेबल होता है या इलेक्ट्रोलाइट में एप्लीकेबल होता है। तो इसका आंसर होगा जो ओम्स लॉ होता है वो हमारा मेटालिक कंडक्टर में एप्लीकेबल होता है। तो option number B is the correct answer.
देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the total capacitance of four capacitor of equal capacity four C when connected in series. देखो चार कैपेसिटर, मान लो ये कैपेसिटर है, ये और एक कैपेसिटर है, ये और एक कैपेसिटर है, ये और एक कैपेसिटर, चार कैपेसिटर आपस में सीरीज में कनेक्शन है और सभी का इसका भी फोर सी कैपेसिटेंस, इसका भी फोर सी कैपेसिटेंस, इसका भी फोर सी कैपेसिटेंस और इसका भी फोर सी कैपेसिटेंस। तो इस कंडीशन में टोटल कैपेसिटेंस कितना होगा? देखो रजिस्टर में पैरेलल का जो फॉर्मूला होता है कैपेसिटेंस में सीरीज का वही फॉर्मूला होता है। तो देखो आर बाई एन होता था रजिस्टर में पैरेलल में, तो इधर सीरीज में वही फॉर्मूला होगा। तो उधर रजिस्टर था आर हो, हो रहा था, इधर कैपेसिटेंस है तो सी लिखेंगे, सी बाई एन लिखेंगे। सी का वैल्यू कितना है फोर सी, फोर सी होगा। कितना, कितना कैपेसिटर है, चार कैपेसिटर है, तो नीचे चार लिखेंगे, ये चार ये चार कैंसिल होगा, सिर्फ सी ही रहेगा। तो one C option number B is the correct answer. तो ये बात याद रखो, कैपेसिटर का सीरीज कनेक्शन में जो फॉर्मूला होता है रजिस्टर में पैरेलल कनेक्शन में वो फॉर्मूला रहता है। देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in a DC circuit an 8 volt DC source is connected across a 2 ohm load, calculate the power consume in the circuit. तो देखो एक डीसी सर्किट में वोल्टेज सोर्स कितना है 8 वोल्ट और जो लोड है उसका रेजिस्टेंस कितना है 2 ओम। इस कंडीशन में पावर का वैल्यू क्या रहेगा? तो वोल्टेज हमें, तो पावर का फॉर्मूला क्या है, voltage P is equal to V square by R, ये होता है फॉर्मूला। वी कितना है 8, means 8 into 8 means by 8 कर eight by eight into R कितना है 2, 2 को कैंसिल होगा 4, थर्टी, थर्टी टू वाट। तो option number B is the correct answer, eight into four, तो option number B is the correct answer. Then देखो next question, the SI unit of conductivity का एसआई यूनिट क्या होता है? पहले ये देखो ओम मीटर होगा या ओम बाई मीटर होगा या मोह मीटर होगा या मोह बा मोह बाई मीटर होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? देखो, देखो पहले देखो हम रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला निकालेंगे। रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला क्या होता है? Resistivity rho is equal to R A divide by L. R means ohm resistance का, area means metre square, metre square और लेंथ मीन्स मीटर, तो मीटर मीटर कैंसिल होता है, ओम मीटर रहेगा। तो रेजिस्टिविटी का फॉर्मूला क्या है? ओम मीटर। लेकिन क्वेश्चन में क्या है? कंडक्टिविटी। जैसे कि रेजिस्टेंस का अपोजिट होता है कंडक्टेंस, वैसे ही रेजिस्टिविटी का अपोजिट होता है कंडक्टिविटी। तो ये जो रेजिस्टिविटी का यूनिट ओम मीटर है, इसका रिवर्स होगा कंडक्टिविटी का यूनिट। तो वन बाई ओम मीटर लिख सकते हैं या वन बाई ओम को हम मोह, मोह बाई मीटर भी लिख सकते हैं। तो option number D is the correct answer. Then देखो next question, Siemens is a unit of for measuring. देखो जो साइमन होता है इसको हम किसको मेजरिंग का, कौन सा ये चार में से किसका मेजरिंग यूनिट होता है साइमन, कंडक्टेंस का, रेजिस्टेंस का, फ्लक्स डेंसिटी का या इलेक्ट्रिक फील्ड का। तो इस जो साइमन होता है ये हमारा कंडक्टेंस का मेजरिंग यूनिट होता है। Option number A is the correct answer, क्योंकि जो वन ओम होता है, जो ओम होता है वो रेजिस्टेंस का यूनिट होता है, लेकिन जो वन बाई ओम होता है जिसको हम मोह भी लिखते हैं, मोह, उसको हम साइमन भी कहते हैं। तो इसलिए option number A is the correct answer. जो रेजिस्टेंस होता है इसका यूनिट ओम होता है, जो फ्लक्स डेंसिटी होता है उसको हम वेबर भी, फ्लक्स को वेबर कहते हैं और फ्लक्स डेंसिटी को टेस्ला भी कहते हैं, और इलेक्ट्रिक फील्ड तो है, तो इसलिए option number A is the correct answer. Then देखो next question, one mega ohm is equal to, देखो मेगा ओम किसे कहते हैं, टेन टू द सिक्स ओम को मेगा ओम कहेंगे, माइनस सिक्स को टेन टू माइनस सिक्स को मेगा ओम कहेंगे, या टेन टू थ्री को मेगा ओम कहेंगे, या टेन टू द एट को मेगा ओम कहेंगे। तो इसका आंसर होगा जो टेन टू द सिक्स होता है वो होता है one mega ohm. Option number A is the correct answer. और जो टेन टू थ्री है इसको हम वन किलो ओम कहते हैं, किलो ओम कहते हैं। और जो ये टेन टू माइनस सिक्स है माइक्रो, इसको हम माइक्रो ओम भी कहते हैं। तो इसलिए option number A is the correct answer. Then देखो next question, R M S value of a sinusoidal current is given by. देखो मान लो करंट का आई आर एम एस, इसका इक्वल टू क्या होता है ना, I max, I max maximum value divide by root two, ये होता है आर एम एस वैल्यू का फॉर्मूला। तो ये होगा उसका option number B is the correct answer, one by root two into maximum value of the current. तो option number B is the correct answer. Then देखो next question, angstrom is the unit of, जो एंगस्ट्रॉम होता है ये चार में से किसका यूनिट होता है, वेव, वेवलेंथ का या इंटेंसिटी का या एफिशिएंसी का या इल्यूमिनेंस का। तो इसका आंसर होगा जो एंगस्ट्रॉम होता है वो हमारा वेवलेंथ का यूनिट होता है। Option number A is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है देखो SI unit of magnetic flux, magnetic flux का यूनिट क्या है, हेनरी है, कूलम है, टेस्ला है या वेबर है। तो इसका आंसर होगा जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है इसका यूनिट होता है weber. Option number D is the correct answer. जो टेस्ला होता है ये मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का है, जो कूलम होता है ये चार्ज का है, और जो हेनरी होता है ये इंडक्टेंस का यूनिट है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।